नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Bharatiya nyaya संहिता में Section - 30। Section - 30 यहाँ पर यही बता रहा है कि अगर किसी की भलाई के लिए वहां पर काम किया जा रहा है और उसकी विदाउट consent, भलाई का कहने का मतलब यहाँ पर यह है उसके good faith में वहां पर, मतलब कि good faith में उसके benefit के लिए वहां पर काम किया जा रहा है। अगर वहां पर कोई भी एक्ट किया जा रहा है और उसके एक्ट करने से उस पर्सन को कोई हर्ट हो जाता है या फिर उसकी death हो जाती है वहां पर, तो क्या उसको वहां पर अपराध माना जाएगा? इस पूरी वीडियो में मैं आपको आज यही बताने वाला हूं और इस वीडियो को पूरी जरूर देखना, जिसमें आपको पता लगेगा अगर किसी की भलाई के लिए वहां पर काम किया जा रहा है, उसके पर्सन के good faith में वहां पर काम किया जा रहा है ताकि उसको benefit दिया जाए वहां पर, या फिर उसको किसी चीज से बचाने के लिए वहां पर काम किया जा रहा है और वहां पर वो उल्टा ही हो जाता है। वहां पर कैसे हो जाता है उल्टा? उसकी death कॉज हो जाती है या फिर उसको कोई grievous hurt हो जाता है, तो वहां पर उसको, अ, क्या नहीं माना जाएगा, उसको अपराध नहीं माना जाएगा। तो चलिए जानते हैं Section - 30 यहां पर क्या कहने की कोशिश कर रहा है। Section - 30 में ये बताया गया है act done in good faith for the person benefit of a person without consent. देखिए यहां पर विदाउट consent की बात की गई है और जो मैंने आपको सेक्शन 25, 26, 27, 28 में बताया था वहां पर विद consent की बात की गई थी। किसी guardian से, मतलब ये छोटा बच्चा होता है तो फिर वहां पर उसके guardian से परमिशन लेनी होती है, और या फिर जो, अ, major, major age, majority age का जो पर्सन है वहां पर उसी से परमिशन लेनी होती है, consent लेनी होती है। लेकिन जो Section - 30 है, Section - 30 यहाँ पर विदाउट consent की बात कर रहा है, उसके बिना परमिशन के। और उसमें यह भी नहीं दिया हुआ कि वो बच्चा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, मतलब कि अडल्ट एज का हो सकता है। नहीं, यहाँ पर ये सेक्शन सभी पर अप्लाई होगा, छोटे बच्चे से लेकर के बड़े पर्सन तक, जो मेजोरिटी एज का है, जो अडल्ट पर्सन है, ये सेक्शन उन सभी पर अप्लाई होगा, सभी पर्सन पर ये सेक्शन अप्लाई होता है। तो चलिए जानते हैं इसकी बेरेक्ट लैंग्वेज यहाँ पर क्या कह रही है। ये यही बता रही है, nothing is an offence which is done in good faith for the person benefit without consent. और इसमें लिखा हुआ है अगर वो ऐसा एक्ट कर रहा है वहां पर, तो वहां पर अगर उसको कोई हार्म हो जाता है, likely to cause harm even without the person consents, मतलब कि पर्सन की consent के बिना, विदाउट consent, तो वहां पर वो एक्ट किया जा रहा है। लेकिन वो विदाउट consent कब किया गया, कब वहां पर एक्ट किया जाएगा? वो तब किया जाएगा जब, जब पर्सन वहां पर incapable हो अपनी consent देने के लिए। ऐसे सर्कमस्टांसेस आ जाते हैं जहां पर वो पर्सन अपनी consent नहीं दे सकता। जैसे मैंने सेक्शन 25 से लेकर सेक्शन 28 में बताया था, वहां पर वो consent दे रहे थे, लेकिन क्योंकि वहां पर वो इस हालत में थे अपनी consent देने के लिए। लेकिन सेक्शन 25 में ये है, यहां पर वो consent नहीं दे सकता क्योंकि कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस आते, आ जाते हैं जहां पर वो अपनी consent नहीं दे पाता। वो मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे समझाने की कोशिश करूंगा, आगे बताऊंगा लास्ट में। तो पहले मैं बेरेक्ट लैंग्वेज आपको बता देता हूं, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा बेरेक्ट लैंग्वेज यहाँ पर क्या कह रही है। तो वहां पर जो consent ली जा रही है वो ऐसे सर्कमस्टांसेस में ली जा रही है, उसकी विदाउट consent के वहां पर जो एक्ट किया जा रहा है वो इन इमरजेंसी, आप, आप यहाँ पर इमरजेंसी मान लीजिए, इमरजेंसी हो जाती है कुछ ऐसी जहां पर वो consent नहीं दे पा रहा है, तो उसकी विदाउट consent के वहां पर एक्ट किया जा रहा है उसके good faith में।
या फिर जो उसके guardian है और जो lawful चार्ज जिसके पास था उस पर्सन का, जो guardian होते हैं, जैसे छोटा बच्चा होता है तो उसके जो guardian होते हैं उनसे परमिशन लेनी थी, लेकिन वहां पर तब भी वहां पर उसके guardian से परमिशन नहीं ले पाए। या फिर कोई अदर पर्सन है जिसको जिस जिस पर्सन के पास उसका lawful चार्ज था उस पर्सन का जिससे consent लेनी थी, तो तब भी वहां पर उसको नहीं माना जाएगा कि वहां पर जो उस, उनसे consent लेनी थी वो इन इमरजेंसी वहां पर वो एक्ट करना पड़ा, क्योंकि वहां पर वो incapable थे वहां पर बताने के लिए, यहाँ पर वो उनके guardian नहीं थे, इन इमरजेंसी वहां पर वो एक्ट करना पड़ गया, तो वहां पर वो एक्ट कर सकते हैं। वो तभी करेंगे जब ऐसे सर्कमस्टांसेस आते हैं जब वहां पर उस, उनकी consent नहीं ली जा रही हो, जो उनके guardian है जिसके पास lawful चार्ज है और जो पर्सन है जिस पर्सन से consent लेनी थी, जिसके साथ ऐसी ऐसा एक्सीडेंट हो गया, जिसके benefit में काम किया जा रहा है, वो भी वहां पर capable नहीं हो रहा, मतलब कि वहां पर incapable है वो अपनी consent देने के लिए, तब भी वहां पर वो ऐसा एक्ट कर सकते हैं, लेकिन उसके benefit के लिए काम किया होना चाहिए वहां पर। ये नहीं कि उसके benefit के लिए नहीं हो रहा, उसके benefit के लिए, उसके good faith, और वो अपना good faith वहां पर with proper care and caution में वहां पर काम किया होना चाहिए, तब जाकर वो, वो जो उसके benefit के लिए वहां पर किया किया जा रहा है काम, तो वहां पर विदाउट consent कर सकते हैं। ये Section - 30 यहाँ पर ही बता रहा है। लेकिन इसी में ही कुछ प्रोवाइजो बताए गए हैं। वो प्रोवाइजो क्या कह रहे हैं, मतलब कि यहाँ पर एग्जेप्शंस बताए गए हैं, चार एग्जेप्शंस बताए गए हैं, वो इन चार एग्जेप्शन से extend नहीं करेंगे। अगर extend कर जाएंगे तो वहां पर वो पर्सन लायबल हो जाएंगे। वो कैसे लायबल होंगे तो चलिए जानते हैं। इसमें जो फर्स्ट इसका प्रोवाइजो है वो यहाँ पर ये बता रहा है इंटेंशनल कॉजिंग ऑफ death और अटेम्प्टिंग टू कॉज death. ये जो यहाँ पर पहला प्रोवाइजो ये बता रहा है, अगर वहां पर कोई उसकी इंटेंशन है उसकी पर्सन की death करने की, या फिर वहां पर अटेम्प्ट किया जा रहा है death करने के लिए, death कोज करने के लिए, तो तब वहां पर लायबल हो गए। वहां पर वो benefit नहीं ले सकते कि मैंने तो उस पर्सन के benefit के लिए वहां पर काम किया है, नहीं, वहां पर वो benefit नहीं लेंगे इस चीज का। अगर उनकी पहले से इंटेंशन थी या फिर वो अटेम्प्ट कर रहे हैं वहां पर उसकी death कोज करने के लिए, जिस पर्सन के लिए benefit के लिए काम किया जा रहा है, तो वहां पर वो benefit के लिए तो कर ही नहीं रहे हैं, वहां पर तो उसकी उनकी अपनी इंटेंशन है पहले से ही कि भाई उस पर्सन की वहां पर death करनी है, या फिर वहां पर उसको अटेम्प्ट किया जा रहा है उसकी death करने के लिए, तो वहां पर वो लायबल होंगे। और जो इसमें बी प्रोवाइजो है, बी प्रोवाइजो यहाँ पर यह बता रहा है कि जहां पर उन्हें पता है कि ऐसा एक्ट करने से उसकी death हो सकती है, वहां पर death कोज हो सकती है, उनको पता है इस बारे में, और वहां अनलेस में दिया हुआ है इसमें अनलेस preventing the death और hurt, वहां पर वो प्रिवेंट नहीं कर रहे उसकी death को या फिर उसके hurt को, जो उसका hurt हुई है, कोई grievous hurt हुआ है, उसको वहां पर प्रिवेंट नहीं कर पा रहे, बल्कि वहां पर उनको पता है ऐसा एक्ट करने से उसकी death कोज हो सकती है, ऐसा एक्ट कर रहे हैं तो वहां पर वो लायबल होंगे। या फिर उसको किसी डिसीज से बचाना हो, कोई grievous disease हो गया, infirmity हो गया है, वहां पर वो प्रिवेंट नहीं कर पा रहे, बल्कि वहां पर वो उसको death कोज करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको पता है ऐसा एक्ट करने से डेथ कोज हो जाएगा, लेकिन वो फिर भी ऐसा एक्ट कर रहे हैं, तो वहां पर वो लायबल होंगे पर्सन। बी क्लोज ये बता, बी प्रोवाइजो यहाँ पर ये बता रहा है। और जो सी प्रोवाइजो है voluntary causing of hurt, मतलब कि वहां पर हर्ट कोज किया जा रहा है और वो वो भी वॉलंटरीली, मतलब कि उनकी वहां पर वॉलंटरीली वो कर रहे हैं अपनी इच्छा से, मतलब कि उनको पता है वो वहां पर हर्ट पहुंचा रहे हैं, या फिर वहां पर वो अटेम्प्ट कर रहे हैं हर्ट करने की, वो वहां पर वो प्रिवेंट नहीं कर रहे उसकी डेथ होने से या उसको हर्ट पहुंचाने से, उसको वहां पर प्रिवेंट नहीं कर रहे वहां पर, बल्कि उसको हर्ट पहुंचाया जा रहा है, तो तब वहां तब भी वहां पर वे लायबल होंगे। और जो डी इसमें प्रोवाइजो बताया गया है, डी प्रोवाइजो यहां पर यह बता रहा है कि यहां पर कोई अबेटमेंट की जा रही है, अगर अबेटमेंट की जा रही है तो तब भी यहां पर वो लायबल होंगे। अबेटमेंट जो उकसाने का यहां पर बताया गया, अबेटमेंट का मतलब उकसाना होता है, तो तब भी यहां पर वो डी प्रोवाइजो के अंदर लायबल ठहराए जाएंगे। वो ऐसा एक्ट नहीं कर सकता अगर उनको कोई उकसाता भी है तो। तो ये जो चार प्रोवाइजो है ये यहाँ पर यही बता रहे हैं, अगर वो extend हो जाते हैं अपनी लायबिलिटी से और वहां पर वो इस तरह की पोजीशन में आ जाते हैं, इन चार कैटेगरी में से किसी भी एक पोजीशन में आ जाते हैं, तो तब वे यहाँ पर लायबल होंगे, वो ऑफेंस वहां पर माना जाएगा। ये चार प्रोवाइजो आपको क्लियर होंगे। अब मैं आपको इसके कुछ इलस्ट्रेशन बताऊंगा। ये जो इलस्ट्रेशन है इससे आपको क्लियर हो जाएगा। एक स्टोरी टाइप में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा जिससे आपको Section - 30 क्लियर रूप से समझ आ जाएगा। जो इसमें चार इलस्ट्रेशन दी गई है, इसमें पहला इलस्ट्रेशन ये बता रहा है कि यहाँ पर ए, ए पर एक पर्सन होता है और जेड एक surgeon होता है, जो डॉक्टर है, डॉक्टर surgeon डॉक्टर है। तो यहाँ पर जो ए पर्सन होता है वो घुड़सवारी करता है घोड़े की, और घोड़ा उसको गिरा देता है और उसको काफी इंजरी हो जाती है उसके शरीर पे, मतलब कि वो वहां पर incapable है अपनी, अपना consent देने के लिए, तो इसी मतलब कि वो बेहोश हो जाता है वहां पर, जिसको हम insensible बोल सकते हैं, वो बेसुध हो जाता है। तो इस केस में वहां पर डॉक्टर जो surgeon है वहां पर, वो कैसे उस पर्सन से consent लेगा, तो वहां पर तो ले नहीं सक-, ले नहीं पाएगा ना उस पर्सन से। तो वहां पर वो उसके good faith में वहां पर फिर वो अपना उसका ऑपरेशन करेगा, उस पर्सन का वहां पर ऑपरेशन करेगा, स्टार्ट कर देगा ताकि उसको बचाया जा सके, उसकी डेथ कोज ना हो वहां पर, या फिर उसको कोई grievous hurt ना हो। तो अगर वहां पर वो ऐसा एक्ट कर रहा है और वहां पर फिर भी उस ए पर्सन की डेथ कोज हो जाती है, तो क्या वहां पर वो डॉक्टर surgeon है जो वो लायबल माना जाएगा? नहीं, बिल्कुल भी वहां पर लायबल नहीं माना जाएगा, क्योंकि उस डॉक्टर ने, उस surgeon ने, उसने क्या किया था, उसके benefit के लिए वहां पर काम किया था, और कुछ ऐसी कंडीशन हो गई थी जहां पर वो उसकी consent लेना, अ, मतलब कि जरूरी नहीं समझा उसने, ताकि उसको बचाया जा सके, क्योंकि वहां पर वो उससे consent भी नहीं ले पा रहा था, क्योंकि वो तो बेसुध हो गया था, उसको तो पता ही नहीं लगा था मैं जिंदा हूं मर गया हूं, वो तो बेहोश हो गया था एक किस्म से, और ना उसके पास कोई guardian थे उसके जिससे उसकी उनकी consent ली जाए।
तो ऐसी कंडीशन आ जाती है जहां पर ऑपरेशन कर सकता है डॉक्टर, चाहे उसकी डेथ कोज क्यों ना जाए, फिर भी डॉक्टर वहां पर लायबल नहीं ठहरा जाएगा, उसको Section - 30 का वहां यहाँ पर डिफेंस मिलेगा। और जो बी इसमें इलस्ट्रेशन है, बी इलस्ट्रेशन यहाँ पर ये बता रही है, एक जेड पर्सन होता है, उस जेड पर्सन को एक टाइगर ले, जो टाइगर होता है उसको लेके चले जाता है, मतलब कि अपने मुंह में दबोच कर ले जा रहा, ले जा रहा होता है, और उसको ए पर्सन ने वहां पर देख लिया था, उस शेर को ले जाते हुए उस पर्सन को जो अपने जबड़े में दबाकर उस पर्सन को ले जा रहा था जंगलों में। तो जब उस ए पर्सन ने उसको देखा तो उसके पास थी गन, उसने अपनी गन निकालकर उस शेर के ऊपर तानी। अब वहां पर वो consent तो लेगा नहीं उस पर्सन से, वो हालांकि जिंदा है पर्सन, क्योंकि वो जो जिंदा पर्सन है उसके जबड़े में जबता है, मतलब कि उसके जबड़े में था ना शेर के, तो वहां पर उससे consent कैसे लेगा? अब ये तो बोलेगा नहीं क्या मैं शूट कर दूं, इससे आपकी भी डेथ हो सकती है, यहाँ पर आपको भी गोली लग सकती है। अब वहां पर उस, उस पर्सन से कैसे consent लेगा, वो तो उसके जबड़ों में जपता है और, और इतनी दूर है, काफी काफी दूर है वो पर्सन, तो वहां पर ऐसी इमरजेंसी हो सकती है, वहां पर उसकी विदाउट consent के वहां पर गोली चला सकता है ताकि शेर को मारकर उस पर्सन को बचाया जा सके, लेकिन ऐसा नहीं होता। अब इस केस में उसको गोली लग जाती है उस पर्सन को, अब उस, उस पर्सन की डेथ हो जाती है यहाँ पर, तो क्या वो पर्सन लायबल माना जाएगा वहां पर? बिल्कुल भी नहीं माना जाएगा, क्योंकि उसने उसके good faith के लिए वहां पर एक्ट किया था। अब गलती उसको, गलती से उसको लग गई गोली पर्सन को शेर की जगह पर, तो वहां पर वो पर्सन बिल्कुल भी लायबल नहीं ठहरा जाएगा। तो ये भी आपको इलस्ट्रेशन समझ में आ गया होगा। और जो सी इसमें इलस्ट्रेशन है, सी इलस्ट्रेशन यहाँ पर यही बता रही है कि एक बच्चा होता है और उस, उस बच्चे का इतना डेंजरस एक्सीडेंट हो जाता है, तो इस हालत में वो कुछ भी नहीं बोल पाता, वो बेहोश हो जाता है। तो जब उस बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाया जाता है, डॉक्टर के पास ले जाया गया, तो फिर वहां पर वो डॉक्टर उस पर्सन से तो consent ले नहीं सकता जो बच्चा है वहां पर, चाइल्ड से consent कैसे ले सकता है वैसे भी वो, जैसे मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था Section 27 में, Section 27 में तो consent ली जा रही थी उसके guardian से बच्चे के, लेकिन Section - 30 में क्या होगा, क्या वो उसके guardian से वहां पर लेगा consent? अब वहां पर तो वो consent कैसे लेगा? अब वहां पर तो इतनी डेंजरस इमरजेंसी है वहां पर, मतलब कि काफी ज्यादा इमरजेंसी है वहां पर, उस बच्चे का इमीडिएटली ऑपरेशन करना पड़ेगा। तो उस बच्चे का मतलब कि नाम भी नहीं पता उस डॉक्टर को कि ये उसका एड्रेस भी नहीं पता, और उसके guardian को बुलाने में भी टाइम लगेगा, तो इसी वजह से वो इमीडिएटली उसको ऑपरेशन कर देता है डॉक्टर, और ऑपरेशन के दौरान वहां पर उस बच्चे की डेथ हो जाती है। तो क्या वहां पर वो डॉक्टर लायबल माना जाएगा? बिल्कुल भी नहीं माना जाएगा, क्योंकि उसको, उसने वहां पर उस, उस बच्चे को बचाने के लिए अपना good faith यूज किया था, उसने with proper care and caution में उस बच्चे को बचाने की कोशिश करी थी, और वहां पर वो consent इसलिए नहीं ले पाया उसके guardian से क्योंकि वहां पर काफी ज्यादा इमरजेंसी थी, उस बच्चे का इमीडिएटली ऑपरेशन करना था।
तो वहाँ पर इसी वजह से इन्फॉर्म भी नहीं कर पाया उसके guardian को और उसको इमीडिएटली ऑपरेशन करना पड़ा था कि उसके बच्चे, उस बच्चे को डेथ कॉज होने से बचाया जा सके, लेकिन फिर भी वहाँ पर डेथ हो जाती है। तो इस केस में उसको Section - 30 का डिफेंस मिलेगा डॉक्टर को, वो लायबल नहीं होगा यहाँ पर, क्योंकि उसने Good Faith में यहाँ पर एक्ट किया है अपना उस बच्चे को बचाने के लिए। सी Illustration यहाँ पर ये बता रहा है। और जो डी इसमें Illustration है, डी Illustration यहाँ पर ये बता रहा है कि मान लीजिए एक बच्चा है और वो छोटा बच्चा एक बिल्डिंग में फंस गया और उस बिल्डिंग में एक आदमी हो रहा है, मतलब कि एक पर्सन और है वहां पर और एक बच्चा है, और उस पूरी बिल्डिंग में नीचे से लेकर के ऊपर तक आग लग चुकी है और सबसे ऊपर वो, जो, जो वो पर्सन होता है और जो वो बच्चा होता है, दोनों सबसे ऊपर चले जाते हैं उस बिल्डिंग के। तो वो जो बच्चा होता है वो और जो पर्सन होता है वहाँ पर, तो वो पर्सन ये सोचता है कि इस बच्चे को तो बचा ही लिया जाए। तो जो, जो लोग थे नीचे, बिल्डिंग के नीचे काफ़ी लोग खड़े थे वहाँ पर, तो उस बच्चे को बचाने के लिए जो लोगों ने क्या करा, वहाँ पर चारों तरफ एक कपड़ा बिछा लिया, टाइट तरीके से उसको पकड़ लिया ताकि उस बच्चे को जब भी फेंका जाए और वो ताकि वहाँ पर बच जाए। तो वो पर्सन उस बच्चे को उठाकर उस कपड़े के ऊपर फेंक देता है नीचे, बिल्डिंग के नीचे जो पर्सन वहां पर कपड़ा लेकर खड़े थे तो वहां पर वो फेंक देता है। और जब वो उसको फेंका जाता है बच्चे को, तभी उसको फेंकने से उस वो अपने सर के बल नीचे गिरता है ना, तो अपने, अपने उसके सर के बल नीचे गिर, जो उसके, उसका सर होता है उसका सर टेढ़ा हो जाता है और फिर टेढ़ा होने की वजह से वो तभी इमीडिएटली उसकी डेथ हो जाती है। तो क्या वो पर्सन लायबल माना जाएगा जिस पर्सन उसको, जिस पर्सन ने उसको बिल्डिंग से फेंका था? बिल्कुल भी नहीं माना जाएगा, क्योंकि उसने उस बच्चे की डेथ कोज होने से, होने, होने से बचाने के लिए वहां पर उससे उस पर, उस चाइल्ड को बिल्डिंग से नीचे फेंका था ताकि वो बच्चा बच जाए। अब उस बच्चे की तो इमीडिएटली डेथ हो जाती है क्योंकि वो सर के बल गिरा था, उसका सर भी टेढ़ा हो गया उस कपड़े में जैसे गिरता है तो वो, तो वहां पर वो, वो जो पर्सन है वो लायबल नहीं माना जाएगा, क्योंकि उसने उस बच्चे को बचाने के लिए उसके Good Faith में with proper care and caution में वहां पर वो एक्ट किया था उस बच्चे को बचाने के लिए, तो वहां पर वो पर्सन बिल्कुल भी लायबल नहीं माना जाएगा, उसको Section - 30 का डिफेंस मिलेगा। जो ये चारों मैंने आपको Illustration बताई है, यहां पर डिफेंस मिलेगा इन सभी को, जहां पर इन इमरजेंसी, ये एक इमरजेंसी केस होते हैं जहां पर consent नहीं ली जा सकती इन इमरजेंसी, तो वहां पर ये Section - 30 अप्लाई हो जाता है, जहां पर वो डिफेंस ले सकते हैं कि हमने तो Good Faith में काम किया था और इस बच्चे को बचाने के लिए काम किया था, इस पर्सन को बचाने के लिए काम किया था, तो यहां पर Section - 30 का डिफेंस मिलेगा। लेकिन लास्ट में Section - 30 में एक एक्सप्लेनेशन भी दी गई है। ये एक्सप्लेनेशन का मतलब क्या है, जो कि बता रहा है मियर पिक्यूनरी benefit, जहां पर benefit के लिए वहां पर एक्ट किया जा रहा है। जो ये सेक्शन है यहाँ पर, जो Section - 30 है और जो मैंने पिछले सेक्शन आपको बताए थे 26, 27, और ये एक्सप्लेनेशन में भी बताया गया है 26, 27 और जो Section - 30 है, इन तीनों सेक्शन में benefit तो है ही नहीं, यहाँ पर benefit के लिए काम नहीं किया जा रहा, उस पर्सन की death कॉज होने से या फिर उसको grievous hurt होने से बचाने के लिए वहां पर एक्ट किया जा रहा है, तो वहां पर वो benefit के लिए काम नहीं कर रहे। अब मान लीजिए अगर वो benefit के लिए वहां पर काम कर रहे हैं तो फिर तो फिर क्या होगा, वहां पर वो लायबल होंगे। लायबल कैसे होंगे? कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहां पर वो लायबल हो जाते हैं। मैं एक आपको एग्जांपल दे देता हूं। मान लीजिए एक, एक, एक फादर होता है और उसकी एक डॉटर होती है, एक बेटी होती है उस फादर की। का, वो पिता काफ़ी गरीब होता है, उसके घर में खाने को कुछ भी नहीं होता, मतलब कि वो उसके पास ना तो काम होता और ना ही उसकी जो लड़की होती है, लड़की भी काफ़ी भूखी प्यासी होती है और उसका उसके फादर भी। तो उसको कोई ऑफर करता है उसके फादर को, बेटी के, तुम अपनी लड़की मेरे को दे दीजिए, मैं इस लड़की को आ, मतलब कि अच्छा खिलाऊंगा पिलाऊंगा और आपको भी पैसा मिल जाएगा, आप भी अपनी ज़िंदगी को अच्छे से जी सकते हैं और आपकी लड़की भी अच्छे से जिएगी। तो वो जो पर्सन है उनको लालच दे रहा है, benefit दे रहा है एक किस्म से। तो वहाँ पर वो benefit के चलते उसका जो फादर होता है डॉटर का, वो उसको बेच देता है, अपनी बेटी को वो उसको सेल कर देता है। और वो कितने में करता है, एक लाख रुपए में कर देता है। तो क्या यहाँ पर जो एक लाख रुपए benefit ले रहा है वो ये नहीं यहाँ पर डिफेंस लेगा कि मैंने तो अपनी बेटी की जान बचाने के लिए यहाँ पर उसको बेचा है, जो benefit ले रहा है वो क्या डिफेंस ले रहे हैं यहाँ पर फादर, मैं वो बोल रहा है कि ना मैंने तो अपनी बेटी को इसलिए बेचा है क्योंकि हमारे घर में खाने को नहीं था, कुछ भी नहीं था, मेरा काम, मेरे पास कोई काम नहीं था, अगर मैं उसको नहीं बेचता तो मेरी बेटी की death हो जाती और मेरी भी death हो जाती यहाँ पर, क्योंकि हमारे पास खाने पीने को कुछ नहीं था। तो यहाँ पर वो इस चीज़ का डिफेंस नहीं लेगा, उसको यहाँ पर डिफेंस मिलेगा ही नहीं, क्योंकि ये एक इलीगल एक्ट कर रहा है, वो अपनी बेटी को ही बेच रहा है, जिसको हम बोलते हैं ह्यूमन ट्रैफिकिंग। तो वो एक किस्म से ह्यूमन ट्रैफिकिंग में उसको धकेल रहा है, तो वहाँ पर वो जो उसका फादर है वो लायबल माना जाएगा। इसको हम बोलते हैं pecuniary benefit, mere pecuniary benefit. तो ये एक्सप्लेनेशन में बताया गया, यहाँ पर benefit के लिए काम नहीं किया जा रहा है। Section - 30 और जो सेक्शन 27, 26 था उसमें benefit के लिए नहीं किया जा रहा था, वहां पर good faith में एक्ट किया जा रहा था ताकि पर्सन की death कॉज होने से बचाया जाए और उसको grievous hurt होने से बचाया जाए। तो वहां पर good faith में काम किया जा रहा था, कोई benefit के लिए काम नहीं किया जा रहा है यहाँ पर। तो ये अब आपको क्लियर हो गया होगा जो Section - 30 है और जो मैंने इससे पहले के जो सेक्शन बताया है वो भी आपको क्लियर हो गए होंगे अगर आपने मेरी पिछली वीडियो को देखा होगा। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो को नहीं देखा है तो उन सभी वीडियोस को आप जरूर देख लेना। तो मिलते हैं अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक पर हम डिस्कस करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.